Tuntuni एक लालची किस्म की चिड़िया थी। उसका पति टुन्नू मजदूरी का काम किया करता था। tuntuni चिड़िया भी अपनी पति के मदद के लिए जंगल के बाजार में पानी पूरी का ठेला लगाया करती थी। ऐसे ही एक दिन tuntuni की दुकान पर सेठ कालू कौवा पानी पूरी खाने आता है। वो tuntuni से बोलता है।
tuntuni बहन, जरा चटपटी सी पानी पूरी खिला दो।
जी सेठ जी, अभी देती हूँ।
अरे वाह, क्या टेस्ट है tuntuni, तुम्हारी पानी पूरी तो सबसे बेस्ट पानी पूरी है, सच में खाकर मजा आ गया।
शुक्रिया सेठ जी, लीजिए आप गोलगप्पे खाइए।
सेठ कालू कौवा बातों ही बातों में पांच प्लेट गोलगप्पे खा जाता है और खाने के बाद tuntuni को पाँच सौ का नोट निकाल कर देता है। तभी उसका फोन बजने लगता है और वो फोन पर बातें करने लगता है और वो बातों ही बातों में भूल जाता है कि उसने tuntuni को पाँच सौ रुपये दिए थे। वो फिर से अपनी जेब से पाँच सौ रुपये निकालता है और tuntuni को देते हुए कहता है।
अरे ये लो बहन जी आपके पैसे, वो बीच में फोन आ गया था तो मैं भूल ही गया था कि आपके पैसे भी देने हैं। वैसे हाँ, आपकी पानी पूरी बहुत अच्छी थी।
इतना कहकर सेठ कालू कौवा वहां से चला जाता है। इधर लालची tuntuni अपने हाथों में पैसे लिए सोचने लगती है।
अरे वाह, आज तो मजा ही आ गया। इसे कहते हैं सोना चांदी हाथ लग जाना। क्या पागल सेठ था, पचास रुपए के गोलगप्पे खाया और पाँच सौ का नोट मेरे हाथ में रखकर चला गया। हे भगवान, ऐसे ग्राहक तो रोज भेजना।
tuntuni लालची आंखों से उन पैसों को देखती है और ठेला लेकर घर वापिस आ जाती है। घर आकर वो सारी बात टुन्नू को बताती है।
tuntuni, ये जो तुम कह रही हो ये सही नहीं है, ये गलत है। लालच करने से कभी किसी का भला नहीं हुआ है।
अरे जाओ जी, आज के जमाने में ऐसा सब करते हैं। कोई हरिश्चंद्र नहीं है जो आज के जमाने में सच बोले और सच का साथ दे।
tuntuni, मैंने तुम्हें पहले भी समझाया है और एक बार फिर से समझा रहा हूँ, अपना लालच छोड़ दो और अपनी पानी पूरी की दुकान ईमानदारी से चलाओ। मैं नहीं चाहता कि तुम लोगों में लालची पानी पूरी के नाम से फेमस हो।
इतना कहकर टुन्नू वहां से चला जाता है, लेकिन लालची tuntuni को उसकी बातों का कोई फर्क नहीं पड़ता।
ऐसे ही वक्त बीतता जाता है और बीतते वक्त के साथ tuntuni की लालच भी बढ़ती जाती है। tuntuni के गोलगप्पे लोगों को बहुत पसंद आने लगे थे। वो मन ही मन सोचती है,
अगर लोगों को मेरे गोलगप्पे इतने ही ज्यादा पसंद आ रहे हैं तो मैं क्यों ना अपने गोलगप्पे में थोड़ी सी मिलावट कर दूं। सस्ते आटे और सूजी और सस्ते मसाले से ही गोलगप्पे बना लूं। इससे तो मेरे पैसे भी बचेंगे और मैं जल्दी ही जल्द अमीर बन जाऊंगी।
इतना सोचकर tuntuni खराब सूजी और आटे के गोलगप्पे बनाती है और अपनी पानी में भी एक्सपायरी मसालों का यूज करती है और अपने पानी पूरी के दाम भी बढ़ा देती है। ऐसे ही एक दिन उसकी दुकान पर मीनू नाम की एक चिड़िया गोलगप्पा खाने आती है। वो tuntuni से कहती है,
अरे बहन जी, जरा पानी पूरी खिला देना। वैसे कैसे दिए? दस रुपए के दो हैं। इतने महंगे गोलगप्पे? बहन जी, सब तो दस के छह और आठ खिला रहे हैं, तुम इतने महंगे? हाँ, क्योंकि tuntuni की पानी पूरी पूरे जंगल में फेमस है। आज तक किसी के हाथ में इतना स्वाद नहीं जितना मेरे हाथ में है। तुम खाओ या ना खाओ तुम्हारी मर्जी। अच्छा, अगर ऐसी बात है तो खिला दो पानी पूरी, मैं भी तो देखूं कौन सा जादू है तुम्हारे हाथों में।
इतना सुनकर tuntuni मीनू को एक प्लेट पानी पूरी दे देती है। जैसे ही मीनू पानी पूरी खाती है उसका गंदा सा मुंह बन जाता है। वो tuntuni से कहती है,
छी छी, इतना गंदा पानी पूरी, इसका पानी तो जैसे दो दिन का बासी हो, और तुमने इसका दाम भी बढ़ा दिया है। तुम तो एक लालची चिड़िया हो। तुमने पानी पूरी अपने मर्जी से खाई है, मैंने तुम्हें जबरदस्ती नहीं खिलाई है। तुम्हें खाना है तो खाओ, नहीं तो आगे बढ़ो। मुझे तो मेरे पैसे से मतलब है बस।
इतना सुनकर मीनू वहां से चली जाती है। बीतते वक्त के साथ tuntuni लोगों को बासी और खराब पानी पूरी खिलाने लगती है, जिसकी वजह से लोगों की तबीयत भी खराब होने लगती है। ऐसे ही एक शाम उसकी दुकान पर बंटी नाम का एक कबूतर आता है और वो tuntuni से कहता है,
अरे कितने गंदे पानी पूरी बनाती हो तुम, पता नहीं लोगों को कैसे तुम्हारी पानी पूरी पसंद आती है। और ये पानी तो साफ साफ पता चल रहा है कि ये दो दिन का बासी है और कितना खट्टा है। तुम लोगों के सेहत के साथ खिलवाड़ कर रही हो।
देखो जी, मेरे पानी पूरी का स्वाद ऐसा ही है, तुम्हें पसंद हो या ना पसंद हो उससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। पैसे दो और चलते बनो, मुझे मेरे पैसे से मतलब है बस।
तुम तो एक लालची पानी पूरी वाली हो, देख लेना एक दिन तुम्हें इस लालच के चलते बहुत भारी कीमत चुकानी पड़ेगी।
बीतते वक्त के साथ tuntuni के ग्राहक भी घटने लगे थे और वो धीरे धीरे लालची पानी पूरी के नाम से पूरे जंगल में फेमस हो गई थी। लोग उसकी पानी पूरी खाकर बीमार भी पड़ने लगे थे। एक दिन टुन्नू लोगों को tuntuni की शिकायत करते हुए सुनता है। वो घर जाकर tuntuni से कहता है,
tuntuni, ये मैं क्या सुन रहा हूँ? चारों तरफ लोग तुम्हारी शिकायतें कर रहे हैं, कह रहे हैं कि तुम एक लालची पानी पूरी वाली हो और खा खा कर तुम्हारी पानी पूरी वो बीमार भी पड़ने लगे हैं। tuntuni, मैंने तुम्हें पहले ही समझाया था कि ये सब काम मत करना, जरा अपनी पानी पूरी मुझे भी खिलाओ, देखूं लोग ऐसा क्यों बोल रहे हैं।
टुन्नू tuntuni के ठेले पर रखी पानी पूरी में से एक पानी पूरी चखता है और तुरंत ही थूक देता है और tuntuni को एक जोरदार थप्पड़ मारता है।
अरे छी, कितना गंदा पानी पूरी है, इसका पानी तो खराब हो चुका है और यही तुम लोगों को खिला रही हो, इसीलिए लोग बीमार पड़ रहे हैं। tuntuni, अब तुमने लालच से जितने भी पैसे कमाए हैं वो लोगों के इलाज में लगाओगी, नहीं तो मैं तुम्हें पुलिस के हवाले कर दूंगा।
उसके बाद tuntuni की आंखें खुल जाती हैं और लालच से कमाए हुए सारे पैसे लोगों के इलाज में लगा देती है। उसके बाद tuntuni चिड़िया पूरी ईमानदारी से अपना पानी पूरी का व्यापार करने लगती है और लोगों से माफ़ी भी मांगती है। बहुत जल्द लोग उसे माफ़ भी कर देते हैं और एक बार फिर tuntuni का पानी पूरी का व्यापार चल देता है और tuntuni चिड़िया खुशी खुशी अपनी ज़िंदगी बिताने लगती है।